आपके सामने ये जो चार्ट है वो है IQ Lighting का, IQ Lighting के IPO का आज लिस्टिंग देट था और आप देख सकते हैं कि ये रहा price का candle और ये रहा volume का candle IPO के लिस्टिंग के दिन ये 427 के higher range पर जाने पर सफल हुआ और आपको पताईए 285 रुपए के higher price band पर ये IPO जिसको भी मिला है उसकी तो आज चांदी अच्छी खासी हो गई है friends तो आप देख सकते हैं कि upper price band के बाद IPO closing लगाने में सफल रहा एक अच्छे खासे लेवल पर और वो लेवल है friends जो opening हुआ था IPO का वो था 392 रुपए का उसके बाद 427 हाई और low 392 और close हुआ है 403 रुपए पर 215 के ऊपर बंद होने में सफल रहा है इसका मतलब है कि हमें कुछ और levels भी आप देखने चाहिए बनेट तो अब इसके बाद के levels है friend 222 रें 233 और उसके बाद है 242, 222 आप याद रखे 222, 233 और 242 यह बहुत ही short term के targets में आपको दे रहा हूं 222, 233, 242 उसी तरह से आपके साफ पास जो support level है वह 204 रुपए का है 204 रुपए के stop loss के साथ आप यह trade very short term के लिए maintain कर सकते हैं लेकिन long range में अगर आप देखें तो यहां पर stock जो है वो अपने higher point से काफी नीचे correct होता हुआ फिर नीचे से आपको मिलता हुआ उपर के level पर recovery आई है 132 रुपए का friends जो है वो 23 जून 2022 और उसके बाद के level सगर आप देखें तो इस साल अच्छा कासा यहां पर आपको recovery होते हुए एक साल में नजर आ रही है friends आज का दिन जो है वो defense stock के भी नाम रहा defense stock में shipping जो companies है मजगा डॉक आप देख सकते हैं जबरदस्त यहां पर return all time high पर close करता हुआ stock में जर आया 1180 के ऊपर stock चला गया है और जो बेस formation है friends वहां पर अच्छा खासा stock ने जो है वो वोल्यूम भी दिखाया हुआ है यह आप देखिए जो breakout यहां पर हुआ है यह जो short term का breakout है heavy volume के साथ यहां पर breakout हुआ है friends यह देख सकते हैं कि जहां पर support है वो है एक हजार 801,000 के आसपास का यहां पर support है friends दूसरी company है shipping के ही area में वो है coaching CPR इसका चार्ट अभी फिलाल उतना आपको अच्छा नहीं नजर आएगा लेकिन एक base formation के बाद यहां पर भी एक upside आपको नजर आ रही है अब यह जो base formation है वो था 547 रुपए के आसपास 547 को base formation के ब 504 के levels है और उसके बाद 631 यह आप याद रखे friends 580 को ही अगर आप एक stop loss माने तो यहां पर आपके लिए यह दो levels है friends defense sector में ही एक हाल की ही listed company यानि की DCX system DCX system अब भी जवरदस तरीके से अब उपर की ओर जाते हुए आपको दिखाई दे रही है तो यहां पर जो closing हुई है 250 के आसपास हुई है और उसके उपर के जो लक्ष है friends वो 260 हो जाएंगे and then उसके बाद 270 इस तरह से higher point पर जो DCX का जो अंदर आएगी friends यह आप नोट करके रखिएगा तो friends आज के date में यहां पर जो मैंने आपको अपडेट दिए IKO lighting and then defense stock and then X side में जो breakout हुए था यह update आपको friends कैसे लगे जरूर comment में बताईएगा अपने target और support level भी यहां discuss करेगा और इस stock से बारे में आप क्या सोचते है यह जरूर डिसकस करें friends चैनल प्रनाय है तो subscribe जरूर करें thank you so much friends